मैं हूँ आपके साथ आयुश्मा और आपने लॉगिन किया है फिल्मी बीट बॉलिवुड में कपल्स के डिवोर्स की खबरे आम बात हो गई है बीते दिनों अरबास खान और मलाइका अरोडा की तलाग के बाद अब अरजुन और उनकी पतनी मेर जैसिया के डिवोर्स की खबरों ने जोर पकड़ लिया है सुने में आया है कि पूर्व मिस इंडिया रह चुकी मेर जैसिया और अरजुन रामपाल ने अपने 19 साल के रिष्टे को खतम करने की सोच ली है इतना इनी बहुत टाइम से अरजुन रामपाल और मेर जैसिया एक साथ रहते भी नहीं है कहा ये भी जा रहा था कि अरजुन की रिट्टे की एक्स वाइफ सुजेन खान से नजदी के आँ बढ़ चुकी थी जो मेर को बिलकुल मनजूर नहीं थी आपको बदा दे की अरजुन और मेर ने 1998 में शादी की थी अरजुन से शादी करने पर मेर को उनके समुदाई से बेदखल कर दिया गया था मेर पारसी फैमली से हैं और अरजुन हिंदू है मेर ने 1986 में फेमिना में सिंधिया का ताच पहना था इस वक्त महर की उम्र मात्र सोला साल थी फेमिना मिस इंधिया का ताच पहनने के बाद कम समय में ही उन्होंने मॉडलिंग की दुनिया में नाम कमाया वो सभी बड़े ब्रांड जैसे लाक में, बॉंबे टाइंग, पामो लिफ का चेहरा थी महर ने एक इंटर्व्यू में कहा था कि वो कभी आक्ट्रिस नहीं बनना चाहती थी वो मॉडलिंग में ही नाम कमाना चाहती थी महर जब अपने करियर के पीक पर थी तब उन्हें इंटरनाशनल मेकप ब्रांड लांकम का फेस बनने का मौका मिला था उस वक्त आक्ट्रिस इसाबेला रोजलीनी इस ब्रांड की फेस थी लेकिन महर ने ये ओफर छुकरा दिया उन्होंने एक इंटर्व्यू में बताया कि मॉडलिंग में बिजी रहने की वज़े से वो अपने घर को मिस कर रही थी और फेमिली को छोड़ कर वो अबरोड जाना नहीं चाहती थी इसलिए उन्होंने ओफर छुकरा दिया फिलाल इस वीडियो में इतना ही टेलेविशन और बॉलिवूद की तमाम बड़ी खबरों को जानने के लिए देखते रहे ये फिल्मी बीट